असलाम अलेकुम दोस्तों आज हम एक ऐसे टॉपिक पर बात करेंगे जो आज के टाइम बहुत ही सेंसिटिव और इंपोर्टेंट है तो टॉपिक है पॉर्ण डिस्ट्रोई यूथ माइंड यानि पॉर्ण का नशा कैसे हमारे नौज़ानों के दिमाग पर बुरा असर डाल रहा है ये एडिक्शन हर दिन बढ़ता जा रहा है इससे हमारे mental और physical health पर long term impact पड़ रहा है आज हम समझेंगे ये एडिक्शन किस तरह से यूथ के दिमाग को खतम कर रहा है इस वीडियो को पूरा दिखे ताकि आप समझ सको कि कैसे ये एडिक्शन आपकी जिंदगी को affect कर रहा है और कैसे आप इस एडिक्शन से बच सकते हो नमबर वन सबसे पहले समझते हैं पॉर्ण एडिक्शन क्या होती है पॉर्ण एडिक्शन एक साइकोलोजिकल कंडिशन है जिसमें एक इनसान बार बार पॉर्ण वीडियोस देखता है एक बार ये लट लग जाये तो इसे छोड़ना बहुत ही मुश्किल हो जाता है पॉर्ण देखना एक तरह का नशा है जिसमें डोपामाइन रिलीज होता है जो दिमाग को टेंपरेरी प्लेजर यानि थोड़े टाइम की खुशी देता है जैसे सिग्रेड, अलकोहल या ड्रक्स का एडिक्शन होता है वैसे ही पॉर्ण भी एक बहुत ही डेंजरस एडिक्शन है अगर इससे जल्द छुटकारा ना पाए तो लॉंग तब में बहुत ही बुरा इंपक्ट डालता है आपके लाइफ में फॉर इग्जामपल जैसे एक बच्चा चॉकलेट खाता है उसे अच्छा लगता है लेकिन अगर वो रोज चॉकलेट खाए तो उसके दाथ खराब हो सकते है या वो unhealthy हो सकता है वैसे ही पॉर्ण देखने से short time में pleasure मिलता है लेकिन long time में ये health को खतम कर सकता है अब समझते हैं पॉर्ण का दिमाग पर असर ज्यादा पॉर्ण देखने से आपका concentration level कम हो जाता है जिसकी उज़े से ना आप पढ़ाई में फोकस कर पाते हो ना काम में Porn Addiction से Self Control खतम हो जाता है जिसकी उज़े से आप गलट decision लेने की तरफ चले जाते हो Porn Addiction से Real Relationship में Unrealistic Expectation आती है मतलब जो चीज आप Porn में देखते हो वही चीज आप अपने relationship और married life में expect करते हो जो कि किसी भी real relationship को fail कर सकती है For example, एक इंसान अगर रोज junk food खाए तो उसकी health बिगड़ जाएगी वैसे ही Porn देखना दिमाग के लिए junk food की तरह है यह आपकी life और relationships को बरबात कर सकता है ज्यादा Porn देखने से यूथ के behavior में बदलाव Porn addiction से यूथ में बेवज़ा गुसा और frustration आ जाता है जो उनके professional और personal life को affect करता है जो लोग Porn देखते हैं वो अपने आपको दूसरों से अलग करते हैं उनको अकेला पन पसंद होता है और ऐसे लोग जाधा तर depression में रहते हैं Porn addiction से life के real goals जैसे पढ़ाई, career और health इन पर से focus खतम हो जाता है एक real life example देना चाहता हूँ एक student जो एक time पर बहुत अच्छी पढ़ाई कर रहा था लेकिन जब उसने Porn देखना शुरू किया तो उसका academic performance गिर गया वो पढ़ाई में बहुत weak हो गया क्यूंकि उसका focus addiction पर चला गया था रात को late night Porn देखने से नीन खतम हो जाती है और इससे health problem जैसे ठकावाट, सरदर्थ और mood swings होते हैं जब आप अपने desires और addictions को control नहीं कर पाते हो तो आपका mental problems जैसे stress और anxiety बढ़ जाती है बहुत जादा Porn देखने से actual life में sexual problem हो सकती है जैसे erectile dysfunction जो की आजकल बहुत सरे मर्दों की common बिमारी है एक research के मताबिक जो लोग regular Porn देखते हैं उनमे anxiety और depression के symptoms नॉर्मल लोगों से जादा होते हैं पॉर्न addiction आपके self-esteem और आपके confidence को कम कर देता है फिर आपको लगेगा कि आप बहुत ही बेकार इंसान हो Porn addiction आपको खुद के ही नजर में गिरा देता है regular Porn वीडियो देखने से इंसान के सोचने का तरीका बदल जाता है वो real life situation को Porn वीडियो के scene के तरह समझने लगता है जो की unrealistic और fake है जो लोग Porn देखते हैं उनकी expectation अपने real partner से वही रहती है जो की उन्होंने Porn वीडियो में देखा था जिसकी वो जैसे relationship में डिस satisfaction होता है फोर एक्जामपल जैसे अगर कोई बच्चा रोग चोकलेट खाए तो उसकी taste bud adjust हो जाएगी और वो और कुछ नहीं खाना चाहेगा वैसे ही कोई इंसान जब regular Porn देखता है तो उसकी expectation नर्मल relationship से भी unrealistic हो जाते है फिर वो sex के दोरान उल्टा सिधा demand करने लगता है जैसे कि आप ये वीडियो देख सकते हो अभी तक इस वीडियो में हमने देखा Porn क्यों नहीं देखना चाहिए इससे क्या-क्या नुकसानात हो सकते है Now सबसे important point number six On addiction से कैसे बचे तो कुछ steps बताऊंगा आप उन्हें follow करे Step number one पढ़ाई, sports, yoga, hobbies जैसे positive activities में time spend करो ताकि आपका दिमाग गलत जगा divert ना हो Step number two अपने आपको इतना busy रखो कि आपको गलत चीजों के बारे में सोचने और करने का time ही न मिले Step number three अपने screen time को कम करो और online content पर control रखो Step number four अगर pawn addiction बहुत ज़्यादा critical है तो आप family, friends और counselor से बात करो आप उनसे help लेकर इस addiction से बाहर निकल सकते हो Number seven Overall conclusion की तरफ आते हैं दोस्तों समझना होगा pawn देखना temporary pleasure थोड़ी देर की खुशी देता है इसके long time नुकसानात आपकी पूरी जिंदेगी को affect करता है अगर हम अपने future को bride बनाना चाते हैं तो हमें अपने body और दिमाग का खयाल रखना होगा अगर video helpful लगा हो तो इसे like करे, channel को subscribe करे ताकि और ऐसे important topics आप तक पहुँच सके इस video में hate comment ना करे क्योंकि sex knowledge is also important and necessary to know everyone At the end इस video को share करे आपका एक share किसी की जिंदगी बदल सकता है